नमस्कार जालोर जनसर में यूज में आपका स्वागत है। मैं भी बहुत अगेला सीधे लिए चलती हूँ आपको आज के मुख्य समाचारों की ओर। लोकडाउन के दोने घरों पर मनाई महाविर जैन्ती। कारेकरदाओं ने मनाए भजबा का स्थाफना दिवस्ट। लोकडाउन के दोनाग जी फ्रेमियों की सेवा। कुरोना राहत पी लिए जन्प अधिनितियों ने दिये बयाने स्राथ की सायदा। आरे यूथ विंग जालोर द्वारा बाटे राशन सामगरे किट। अधिकारियों ने गावों का दोरा कर दिये निर्देश। भामाशाओं ने राहत कोश में दी सायदा राशी। देवल ने किया अस्पताल का निरिक्षन दिये निर्देश। वेवदणा में पुलीस जवानों ने किया बैंक कर्मचारियों का कार्य। पुलीस एवं सरबंच की सूच बूस से आग पर पाया काबू। जल्दाय विभाग के हेलपर की मनमानी से ग्रामिट परेशान। लॉकडाउन में सुरक्षा व्यवस्ताओं के लिए किया फ्लाइक मार्च। घर घर जाकर किया राशन वा उव्यों की सामगरी का वित्राण। लॉकडाउन के दौराण जवित मंदों को दी जा रही सायता। महावीर जन्म कल्यानक पर वो घरों पर मनाया। अब समाचार विस्तार से। लोगडाउन के दोरन घरों पर मनाई महावीर जैन्ती, अमन मैधा की जानकारी के अनुसार लोगडाउन होने के कारण 6 अप्रेल को प्रभू महावीर स्वामी जन कल्यानक, मौत्सों के शुप अफसर पर दौलत विला, त्रिश्लान अंदन महावीर के वर्भुडा की परिवार मिलकर सजाई गई, मही भाजबा महीलां मोचा कोशाद दे, शुप पूर्वन अगर परिशद उप सभापदी मंजु सोलंकी ने भी अपने घर पर अपने परिवार के साथ महावीर कल्यानक पर मनाया, इसी प्रकार एलाना से चेतन घर की रिपोर्ट के अनुसार परिवेदापाद में श्री जैन संग वारा भगवार महावीर जैनती के उपलक्ष में एवन कोरोना मामारी के चलते 500 भोजन के पैकेट घर घर जाकर वित्रन किये गए, संग के सदस्या, संग के सदस्या, जुगराज सुजानी ने बताए कि इस कारे में संग के ट्रस इम प ने घरों में रहकर भारती जंदा पार्टी के 40 फे स्थाबना दिवस पर अपने घर के चट पर पार्टी का जंडा फैरा है और मा भारती के चंडों में दीप्रजोलित कर पुश्प अर्पित किये दित्वरन जालोर विधायक जोगिश्वर गंग ने अपने घर की चट पर अमालाल व्यास आमन मैता दिनेश बारुट ने भी अपने घरों पर भाजबा का स्थापना दिवस मता है लोगडाउन के दौरान जी प्रेमियों की सेवा मोहनलाल कडवासरा चितलवाना की रिपोर्ट एनुसार कोरूना वारिस मामारी लोगडाउन की पालना करते हुए प अमृता देवी उद्यान रेश के उसेंडर धमाना पहुझाया। पर्मोमेटर, PPE kit, हाइपोग्लूरेट सॉल्यूशन एबं अन्य सामगरी क्रय करने के लिए सायता राशी दी है। पर्मोमेटर, PPE, हाइपोग्लूशन एबं अन्य सायता राशी दी है। पर्मोमेटर, PPE, हाइपोग्लूशन एबं अन्य सायता राशी दी है। आज हम लोगों ने सिवना, राइकुरिया और बाग्रा और सियाना का दोरा किया है। इस समय जो देशावर से लोग आये हैं, जो घर के अंदर 14 बीन तक रहेंगे, इसको सुनिशित करने के लिए आये। और यह बहुत अच्छी बात है कि अपने जालोर में अभी तक कोई पॉजिटिव पैसंद नहीं मिला है। क्योंकि लोग बाग वो बाहर से आके घरों के अंदर बैठे हैं और सरकार के नियमों का पालन कर रहे हैं। कुछ लोग अगर हम लोग तो उनको ढूंड रहे हैं जो लोग पालन नहीं करें। मामा शाओ ने राहत कोश में दी सहायता राशी। नामसीन से राजु सिंग राख की रिपोर्ट के नुसार कस्बी के कोरोना मामारी के मद्दे नजर सोंबार को आविश्वर महादिर सेवर ट्रस्ट। रामसीन द्वारा जालो जिला कलेक्टर राहत कोश में पांच लाख और मुख्यमंत्री राहत कोश में एक लाख की राशी के चैल सेवर ट्रस्ट के अध्यक्ष ठाकूर गंगा सिंग ने उप जिला कलेक्टर कुश्पा कवर सिसोधिया को सुपूल्द किये। इस अफसर पर ट्रस्टी ठाकूर वाक सिंग पूर्णग नायब तैसिलदार महरां पड़वारी राजुभाई हंजी मल जी जैन मोहन रावल आदी मौजू थे। इसी तरह साहिला से भरत चौदरी की रिबोर्ट के नुसार निवासी भामाशा मांगिलान फोला मुथा चरीडिबर ट्रस्ट साहिला ने कोरोना वायरस संग्रवन डेसी मामारी को देखते हुए 51,000 रुपे का चेक जिला कलेंटर हिमांचु बुक्ता को सौपा। उस समय जालोर विधार जोगिश्वर गर्वर जिला मां मंत्री पुखराई राज पुरोहित मौजूद थे। नारायन पर मानपूरा कोलोनी जालोर। ब्रेक के बाद एक बाद फिर से आपका स्वागत है। देवल ने किया अस्पताल का निरिक्षन दियर निर्देश। जस्वनकुरास ने महेंद्र पजापत की रिपोर्ट के अनुसार कोरोना वायरिस महामारी की रोख थांपर बचाप की तयारियों को लिकर सोमबार को राणी वाड़ा विधायर। नारेंट सिंग देवल ने शेत्र का दोरा वर स्वास्तों जरुतमन लोगों को सभी आवश्यक सेवाओं की जानकारी ली। इस औरान कजबे के सामुदाई स्वास्त केंद्र का भी निरिक्षन कर BCMO डॉक्टर दिलिप सिंग को आवश्यक दिशा निर्देश दिये। देवल ने कोरोना संक्रमन पर अस्पतार में उपलब्द दवाओं, संसादुनों पर तयारी सेज अन्य सुविधाओं और सेवाओं का जायजा लिया। और हर संभव सायता का विश्रास दिलाया। रिवत्राम में पुलिस जवानों ने किया बैंक कमचारियों का कारे। नरपट चहान की रिपोर्ट के अनुसार रिवत्राम में नस्दीर की बैंक में ग्रामवासी द्वारा पैसे निकाले ही तो व्यवस्ता नहीं आई। तो लॉकडाउन के दारन महा तैनात पुलिस के जवान ही बैंक कर्मी बन गए और व्यवस्ताओं में लग गए। उन्होंने अलग-अलग ग्रामवासी एक-एक टोकन लेकर अंदर भेज मानता का परीचर दिया। पुलिस एवं सरपंच की सूजबूस से आग पर पाया काबू। सुरेजगर रोडला की रिपोर्ट के अनुसार आउर उपखंड शेत्र के रोडला ग्राम के चौपानड़ी शेत्र के उपर खेतों में अचानक अख्यात कानणों से आग लगी। इसी दरण कोरोना वारिस के गश्ट में निकले चानदाई चौकी प्रभारी शेतान सिंग, रोल्डा सरपंच, हुकम सिंग, राठोर इवं पड़वारी रमेश चंजर यादव अकॉंस्टेबल, शाम सही सभी कोरोना वारिस से सम्मन्दित गश्ट में निकले तभी चौप चल्दाय विभाग के हेलपर की मनमानी से ग्रामिन परेशान, मोधरान से जगमाल सिंग राश्प्रोहित की रिपोर्ट के अनुसार जस्वनद पूरा पंचय समीदी के मोधरान रेलवे स्टेशन, मोधरान गाव सहीद, शेत्र में कई दिनों से पानी की सप्लाइं नहीं हो पानी की सप्लाइं नियमित नहीं होने से ग्रामिन शेत्र में लोगों को बहुत भारी परेशानी जेली पड़ रही है, मोधरान के पानी सप्लाइं हेलपर को ग्रामिनों द्वारा बार बर कहने पर उन पर कोई असर नहीं हो रहा है, ग्रामिन शेत्र में लोगों को टैंक पानी मगवाना पड़ रहा है। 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 जन समय की खबरों में आज फिलाल इतना ही। कल अफिर हाजिर होंगे नए समाचारों के साथ। तब तक के लिए आग्या दीजे। जे भारत जे जालू। पानी मगवाना पड़ रहा है।